आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगा कर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन अप्र पर बैरोजगार बहुत कम दर के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन छात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कौशल को साबित करें, बहतर आए प्राप्त करें, अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे, नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है, रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आए अर्जित करें, अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं, तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी, बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाएं। ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वैब साइट बनानी होगी, यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वैब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं। प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं. वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं. इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाएं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाएं देने के लिए किया जा सकता है. शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है. अधिक जान पाथ्यक्रम, कॉलेज पाथ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाद्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पीएसी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विग्यान, दर्शन. यह सब विशय जैसे सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं. शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं? फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए. इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमिंट वालेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के वि किराया लिया जाता है. शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है. माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है. अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें. क्या मुझे भुगतान करने से पहल रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा. डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा. मत भूलो, यद यदि आप एक शिक्षक हैं, तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करण करें, यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे, शिक्षक का पंजी करण कैसे करें, डेमो कैसे प्रापत करें अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें पहले इस फॉर्म को भरेन नियम और शर्थे स्वीकार करें रजिस्टर पर क्लेक करें अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें सक्रियल लिंक पर क्लेक करें Member login का चयान करने के बाद, अपना Mail ID और Password दर्ज करें और फिर login करें, यह आ, Google के साथ login चुने, देमो अब तैयार है, अपनी Profile संपादित करें, यह विडियो देखें, अपना पार्थ्यक्रम और Module बनाएं, डेमो के बाद, माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है, खृप्या यह कीमत देखें, इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं, पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है, इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असी मित चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव वीडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद, पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? पीडियेफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह विडियो होंगे. आएए इन विडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं. मैं एक छात्र हूँ. क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं. यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है. छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं. लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी. मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय. संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें. यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें. स्थान दर्ज करें और खोजें. अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं. यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें. वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें. अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पत WhatsApp No. और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं। यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं। तो आपको पंजी करन या लॉगिन करन केहली आवश्यक्ता है । इक रजिस्ट क्या है लॉगिन ऍंक क्या है यदी आप इस वे पोटल पर पेहली बार जा रहे हैं तो आपको पंजी करण करना होगा यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहाँ एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे सबसे पहले छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा इन सभी फॉर्म को भरें आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें एक्टिवेट लिंक पर क्लेक करें रजिस्टर अब पूरा हो गया है अब आप अपनी मेल आईडी और पासवर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं चयान करें मेंब पहुँज अपनी मेल आईडी और पासवर्ट से लॉग इन करें या गूगल के साथ लॉग इन का चयान करें। उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यक्ता है। इसके लिए यहां खोजें। कर दोब लॉग झाल नावसर है। इसके लिए खेवड़ियों प्यान कर दोब लॉब यहां खोजें। झाल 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 झाल